हूंगरी फूट फटा-फट मेंए आज स् ή cafe आपका आज हम बच्चो के लिए डिश लाए है जो कि हरी सबजी से परहेज करते हैं उनको बिना बताए आज हरी सबजी खिलाएंगे अब बनाएंगे पालक पराथा जिसके लिए पालक लिए हैं गाजर पराथा जिसके लिए गाजर लिए हैं बीट रूट पराथा जिसको लिए बीट लिए हैं यह है और टपिंग कर देंगे आलू का उनको पता भी नहीं चलेगा अब सबसे पहले हम पालक को बस उतना ही उबालेंगे जितना की सौप्ठ हो जाए देखिए ये खौल चुक रहा है पानी खौल रहा है पानी और ये सौप्ठ हो चुका है अब इसको हम गैस को बंद कर देते हैं अब इसको हम छान लेंगे देखिए ये ठंडा पानी है अब इसमें हम तुरत पालक को डाल देंगे ठंडा पानी में जिससे की इसका कलर बरकरार रहे है जब तक पालक ठंडा हो रहा है तब तक हम लोग बीट को भी उबाल लेते हैं बीट के लिए हम पानी चढ़ा चुके हैं बीट को हम छील लिए हैं, और छोटे-छोटे पीश में काट लिए हैं, अब इसमें हम डाल दे रहे हैं, इसको भी सॉप्ट होने तब पका लेग refers 2 मिनिट के लिए इसको उबाल लेते हैं, यज को हम देख HORS हो चुका है पालक को पीश लेते हैं, पालक हम पीश लिए हैं, बीट को भी पीश लेते हैं, बीट रूट भी मेरा पिशा चुका है, इसको भी निकाल लेते हैं एक बर्तन में, गाजर को हम च्छोटे-छोटे पीश में काट लिए हैं और इसको भी मिक्सी में पीश लेते हैं, गाजर को भी हम पीश लिए हैं, अब हम एस टपे में अध्रक और लासून और मेर्ट् disagree डानने के लिए मीक्सी में इसको दल्ली पीश लेते हूं, इसलिए लासून डाल रही ह सबसे पहले और इसमें अद्रक है छोटे-छोटे टुकरे काट लिए हैं अब हम आटा की तयारी कर लेते हैं जिसमें की पहले हम पालक कर आटा सानेंगे उसमें के लिए थोड़ा आटा ले ले रहे हैं ये गिहूं काटा है हम थोड़ा थोड़ा ही सान रहे हैं इसमें हम पालक का जो तयार किये हैं पीसकर इसको थोड़ा थोड़ा डाल के सानेंगे आलू जो अब हम भरेंगे तो आलू वाला जब भी हम प्राठा बनाते हैं तो फट जाता है उसके लिए आटा की तयारी अच्छे से करने परती है आटा जो है रोज चपाती बनाते हैं उससे थोड़ा गीला ही साने इसको सौप्ट ही साने उस तरी चपाती जिस तरीका से रोज बनाते हैं उससे थोड़ा सा इसको गीला सानिएगा देखिए इस तरीका से हम गीला साने हैं इस तरीका से आटा को तयार करिएगा पालक वाला आठा त्यार हो चुका है, अब हम गाजर वाला आठा त्यार कर लेते हैं, उसके लिए भी हम थोड़ा आठा गेहूं कर ले लेते हैं, इसमें जो गाजर पीसके रखें, वो डाल देंगे, इसको भी अच्छे से हम मिला लेंगे उसी तरीका से, जैसे पालक का सॉप्ट आठा त्यार कियें थे, गाजर वाला आठा त्यार हो चुका है, इसको भी इसी तरीका से हमने सॉप्ट साना है, अब हम बीट रूट वाला आठा सानेंगे, उसके लिए भी हम गेहूं काटा ले रहे हैं, इसमें भी हम बीट रूट डाल रहे हैं, इसको भी हम उसी तरीका से सॉप्ट सान के तयार कर लेंगे आठा को, देखिए ये भी आठा तयार हो चुका है, बीट वाला आठा, देखिए तीनो आठा तैयार हो चुका है ये रंग बिरंगे कितने अच्छे लग रहे हैं बच्चों को बहुत पसंद आएगा आलू का श्टपिंग तैयार कर लेते हैं अब इसके लिए हम कढाई चरहें गैस पर इसमें हम दो चमस तेल डालेंगे तेल गरम हो चुका है अब इसमें हम प्याज डाल लेते हैं प्याज हलका सुनाला हो चुका है अब इसमें हम अध्रयफ लहसुन और मिर्ची का दर्दरा पिशा हुआ डाल रहें जिससे बच्चों के दात पर जाएंगे नहीं मूह में पढ़ेंगे नहीं तो अच्छे लगेंगे इसको भी हलका फ्राई कर लेंगे इसमें हम नमक डाल रहे हैं स्वादनुसा हल्दी भी डाल देगे यह उबाला हुआ आलू है इसको मैस्ट कर लिए हैं अब इसमें हम डाल रहे हैं इसको भी हम थोड़ा प्राई कर लेंगे थोड़ा सा यह जवाईन मंगरेला है थोड़ा सा डाल देते हैं इसमें हम थोड़ा धन्या पत्ता भी डाल रहे हैं उपर से अब आलू सेयार हो चुका है अब यह आलू सेयार हो चुका है गैस बन कर दे रहे हैं अब हम पालक के आठा में आलू का स्टापिंग करके दिखाते हैं भर के पहले पालक का आठा ले लेंगे गिला है इसलिए थोड़ा सुखा आठा डाल डाल के ही हाथ में इस तरीका से गोल गोल पहले कर लेंगे उसके बाद अंगुठा के दबाव से इसको कटोरा नुमा सेब देंगे देखिए यह कटोरी त्यार हो चुका है अब इसमें हम आलू का जो त्यार किये मसाला इस्टपिंग उसको डाल देंगे इसको दीरे दीरे इस तरीका से दोनों अंगुठा के सहता से दबाएंगे दबा दबा के इसको गोल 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 ऊपर की ओर ले आएंगे आठा को तो ये भरा जाएगा अब इसको इस तरीका से दबा देंगे थोड़ा सुखा आठा लेंगे अच्छे से अब इसको हम हाथ की सहायता से धीरे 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 इसको हम चिप्टा करेंगे गोल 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 करेंगे नहीं आप इस तरीका से कर भी कर सकते हैं ऐसे ऐसे लेके तरहती की सहायता से धीरे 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 गोल गोल करेंगे तो फठेगा नहीं आलू निकलेगा नहीं इसमें से हल्का सब करेंगे हल्क हाथ से देख रहे हैं हमारा आलू फटा नहीं है अब गाजर कांटा भी ले लेगे इसको भी गोल-गोल करेंगे देखिए कटोरी त्यार हो चुका है इसमें भी श्टपी भर लेंगे आलू का इसको भी उसी तरीका से हाथ की शायता से धीरे धीरे आठाक उपर करते हुए इसका भी लोई बनाएंगे गोल बनाते जाएंगे और चिपका देंगे यह भी तयार हो चुका है इसको भी शी तरीका से हाथ की शायता से पहले बड़ा कर लेंगे गोल गोल अब बेलना दीमे हाथ से चला देंगे बीट वाला आठा का भी तयार किया हूँ आठा इसको ले लेंगे गोल गोल कटोरी करेंगे कटोरी तयार हो चुका है इसमें भी श्टाफिंग अलुका कर देंगे बेलना को हलके हाथ से चलाएंगे गैस पर हम तावा चढ़ा चुके हैं अब इसको हम बारी बारी से शेख लेंगे तावा गरम हो चुका है अब इस पर हम पालक वाला भरा हुआ पराथा डाल रहे हैं इसमें हम घीर आल रहे हैं दोनों तरब अलट पलट करके शेख लेंगे सुना ला होने था दोनों तरब सुनाला हो चुका है विसको हम निकाल लेते हैं अब गाजर वाला भी पराथा शेख लेते हैं अब गाजर वाला भी पराथा शेख लेते हैं अब गाजर वाला भी पराथा शेख लेते हैं दूसरे साइड भी गी डाल देंगे बच्चों को रंग भी रंगे कलर के प्राठे अच्छे लगेंगे खाने में एक बार खिला कर देखिए बनाईए घर पर और खिलाईए बच्चों को गाजर वाला भी तैयार हो गया अब इसको भी हम निकाल लेते हैं पिलेट में अब हम बीट वाला प्राठा भी शेक लेते हैं एक साइड से पलट चुके हैं अब घी डाल दे रहे हैं इसमें दूसरे साइड भी घी डाल देंगे अच्छे से दोनों साइड शीक चुके हैं अब इसको भी हम निकाल लेते हैं इस त्यार हो गया आए इसी तरीका से सारे पराठे बना कर त्यार कर लेंगे । झाल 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 झाल